नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। केजरीवाल लगातार प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साध रहे हैं, उनकी डिग्री को लेकर के बात कर रहे हैं। हालांकि उस पर गुजरात की कोर्ट ने एक्शन लिया है और पच्चीस हज़ार रुपये का मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर जुर्माना भी लगाया गया, लेकिन इसके बावजूद भी अरविंद केजरीवाल बाज नहीं आ रहे हैं। वो बार बार ये सवाल पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी अपनी डिग्री दिखाने से आखिर कतरा क्यों रहे हैं, आखिर उनकी डिग्री में ऐसा कौन सा राज है जो लोगों के सामने आ जाएगा। बार बार यही सवाल किया जा रहा है और बार बार उनसे भी ये सवाल किया जा रहा है कि अगर कल को अरविंद केजरीवाल पर मानहानि का मुकदमा दर्ज हो जाएगा तो अरविंद केजरीवाल इसका कैसे मुकाबला करेंगे। फिलहाल मानहानि का मुकदमा जो है वो राजनीति में एक अहम पहलू के रूप में देखा जा रहा है। हर किसी पर मानहानि का मुकदमा लग रहा है, तो अगर अरविंद केजरीवाल पर भी केस दर्ज किया जा चुका अगर केस दर्ज किया जाता है तो कोई आम बात नहीं होगी, एक बड़ी बात होगी और विपक्ष के लिए भी एक मौका मिल जाएगा फिर से जो सत्ताधारी पार्टी है, यानी कि हम बात करें बीजेपी को टारगेट करने की। लेकिन यहाँ पर बात करेंगे पीएम मोदी की डिग्री की। पीएम मोदी की डिग्री पर बार बार बवाल मचा है। याद होगा स्मृति ईरानी भी इसी कटघरे में आई थी जब स्मृति ईरानी की डिग्री पर बार बार बवाल मचाया गया था। लेकिन अब अरविंद केजरीवाल ने दो हज़ार चौबीस के चुनाव में जो दाव खेला है, जो पढ़े लिखे प्रधानमंत्री की छवि के बारे में बात बार बार वो कर रहे हैं, क्या लोग इससे जो खुश है वो हो पाएंगे? क्या लोग इससे अरविंद केजरीवाल की बात मान पाएंगे? क्या इन्हीं आरोपों पर अरविंद केजरीवाल को वोट मिलेंगे? क्या बीजेपी के वोट प्रतिशत घटाने में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल कामयाब हो पाएंगे? ये ऐसे बड़े सवाल हैं जिनका जवाब दो हज़ार चौबीस के चुनावों में ही मिलना है। लेकिन अब आखिर आम आदमी पार्टी ने क्या कुछ कहा है और कैसे आरोप लगाए हैं प्रधानमंत्री मोदी पर, देखिए इस वीडियो में।
वकीलों की और किसानों की बिजली बंद कर दी जाए, बिजली सब्सिडी बंद कर दी जाए। लेकिन मुझे आप सबको आज बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि सारे षड्यंत्रों के बावजूद जो कोशिश एलजी साहब ने और भारतीय जनता पार्टी ने बिजली सब्सिडी रोकने की कोशिश करी, उन सब कोशिशों के बावजूद आज दिल्ली सरकार ने, अरविंद केजरीवाल जी की सरकार ने आने वाले साल में बिजली सब्सिडी देने का फैसला कैबिनेट में ले लिया है।
arvindkejriwal की सरकार की दिल्ली वालों को ये कमिटमेंट है कि ना सिर्फ दिल्ली वालों को चौबीस घंटे बिजली मिलेगी बल्कि फ्री बिजली मिलेगी और आने वाले साल में भी उसी तरह से बिजली सब्सिडी जारी रहेगी जैसे पिछले सालों में रही है। दो सौ यूनिट तक की बिजली जो भी दिल्ली में डोमेस्टिक कंज्यूमर अपने घर में इस्तेमाल करेगा वो बिजली फ्री रहेगी। दो सौ से चार सौ यूनिट पर पचास परसेंट की छूट रहेगी और वकीलों को, किसानों को, उन्नीस सौ चौरासी के जो दंगों के विक्टिम्स हैं उनको जैसे पहले बिजली सब्सिडी मिल रही थी वो भी जारी रहेगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जिन जिन लोगों ने अक्टूबर से अब तक बिजली सब्सिडी के लिए अप्लाई किया था वो बिजली सब्सिडी अब अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक वैलिड रहेगी। तो एक बार फिर मैं दिल्ली वालों को बधाई देना चाहती हूँ, मैं अरविंद केजरीवाल जी को धन्यवाद कहना चाहती हूँ कि सारे षड्यंत्रों के बावजूद जो उन्होंने दिल्ली वालों को वादा किया था बिजली सब्सिडी देने का, उस वादे पर वो फिर से खरे उतरे। धन्यवाद। अब बाकी जो कैबिनेट के डिसीजंस हुए हैं उसके बारे में सौरभ जी आपको ब्रीफ करेंगे।
आज कैबिनेट की मीटिंग थी और उसमें दिल्ली की साफ सफाई और दिल्ली के एनवायरनमेंट किसी तरह से डस्ट पॉल्यूशन को कम करने की कवायद में डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट का एक प्रपोजल था, जिसमें सड़कों के ऊपर धूल ना उड़े उसके लिए दो बड़े कदम उठाए जा रहे हैं। पहला, सत्तर विधानसभाओं के हिसाब से सत्तर mechanical road sweeping machines Delhi सरकार खरीदेगी और जितनी भी पीडब्ल्यूडी की बड़ी रोड्स हैं, जो साठ फुट से चौड़ी रोड्स हैं, जो करीब चौदह सौ उनचास किलोमीटर की रोड की लंबाई है, उन रोड्स की सफाई दिल्ली सरकार का पीडब्ल्यूडी विभाग करेगा। ये एक बड़ी बात है क्योंकि अब तक इनकी सफाई का जिम्मा एमसीडी के पास होता था। तो एमसीडी से भी कल हम लोगों ने मीटिंग की थी, एमसीडी के कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर उसमें मौजूद थे, जिसमें हमने उनको ये प्रपोजल दिया है कि जो सफाई एमसीडी करती थी पीडब्ल्यूडी रोड्स की, जो कि एक बड़ा हिस्सा था, वो अब दिल्ली सरकार करेगी। तो उसके लिए सत्तर मैकेनिकल रोड स्वीपिंग मशीन्स खरीदने का टेंडर देने का मंजूरी जो है वो आज हुई है। दूसरा, पोल्यूशन के सिलसिले में ही डस्ट ना उड़े, धूल ना उड़े, पेड़ों के ऊपर जो धूल है वो भी जो है उतर के नीचे आ जाए, उसके लिए ढाई सौ वार्ड्स के हिसाब से ढाई सौ वाटर स्प्रिंकलिंग मशीन्स जिनके साथ इंटीग्रेटेड होगी एंटी स्मॉग गन्स, इसका प्रावधान भी किया है, वो भी कैबिनेट ने आज उसका अप्रूवल दे दिया है। इसके लिए अनुमानित खर्च जो है तेईस सौ अट्ठासी करोड़ रुपए खर्च होंगे सात से दस साल, क्योंकि कुछ मशीनों की जो मियाद है वो सात साल है, कुछ की दस साल है। तो इन सालों में तेईस सौ अट्ठासी करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है, जिसमें पहले साल जो लागत है वो है दो सौ सत्तावन करोड़। दूसरा, इनको जो पानी है, पानी देने का काम दिल्ली जल बोर्ड के जो सीवर ट्रीटमेंट प्लांट है उससे जो ट्रीटेड वाटर है वो दिल्ली जल बोर्ड देगा, वो करीब पंद्रह सौ किलोलीटर पर डे का पानी इनको दिया जाएगा। इसके अलावा इन, क्योंकि ये मैकेनिकल स्वीपर्स रोड पे धीरे धीरे गति से चलते हैं, तो एक तो ये धूल को सक करते हैं वैक्यूम क्लीनर के तरीके से, तो एक तो इनके अंदर डस्ट इकट्ठी हो जाती है जिसको बीच बीच में इनको निपटारा करना होता है कि वो डस्ट जो इनके जमा हो गई है उस रेत को फेंकने जाना पड़ता है, और बार बार इसको पानी की आवश्यकता होती है क्योंकि कहीं कहीं ये पानी को सड़क को धोएगा भी। रेगुलरली पीरियोडिकली सब सड़कें धुल के भी साफ होंगी और वैक्यूम क्लीनर से भी साफ होंगी। तो बीच बीच में इसमें से जो डस्ट जमा हो गई वो निकालने के लिए और इसको पानी को रिफिल करने के लिए अट्ठारह डंप व्हीकल्स और अट्ठारह वाटर टैंकर्स खरीदने की बात भी इसी टेंडर के अंदर, इसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दी जाएगी। तो ये मामला इसका है, पी डब्ल्यू डी विभाग जो है इसको एग्जीक्यूट करेगा। दूसरा मामला भी वकीलों से जुड़ा हुआ है, जिसके अंदर arvindkejriwal जी ने दिल्ली के वकीलों को इस चुनाव से पहले जो वादा किया था वो उन्होंने वादा पूरा किया था कि वकीलों को और उनके परिवारों को लाइफ इंश्योरेंस भी देंगे और मेडिक्लेम इंश्योरेंस भी देंगे। तो उसके विषय में भी उस पॉलिसी को भी एक्सटेंड किया गया है और उसकी किस्त जो जाएंगी ग्रुप इंश्योरेंस की एल आई सी को और मेडिक्लेम इंश्योरेंस की न्यू इंडिया इंश्योरेंस को जाएगी, उसका जो है फैसला जो है आज कैबिनेट ने लिया है। तीसरा मामला जो है वो स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए है, जो लोग विकलांग हैं, दिव्यांग हैं, उन लोगों के विषय में सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट उनको आर्टिफिशियल लिम्स प्रोवाइड करेगा। और ये करीब पाँच साल तक एक सरकारी कंपनी से करार किया जा रहा है कि अलग अलग जगह कैंप्स लगा के सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट इस तरीके के ज़रूरतमंद लोगों को इस तरीके के इम्प्लीमेंट्स जो है वो प्रोवाइड करेगा, जिसमें आर्टिफिशियल लिम्स हो गए, उनको चलने के लिए बैसाखी हो गई और जो है Tricycles हो गई, मैकेनिकल ट्राईसाइकिल्स हो गई, इस तरीके की चीज़ें भी जो है।
Mechanized tricycle, mechanized tricycle, mechanized tricycle.
तो देखा आपने इस वीडियो में कैसे आम आदमी पार्टी जो है मोर्चा खोले बैठी है और कोई भी मुद्दा मिले, कोई भी निशाना मिले, बस वो बीजेपी को टारगेट करने के लिए पीछे नहीं हटती है। देखना ये होगा कि एक और जहां मनीष सिसोदिया जेल में हैं, उन्हें ज़मानत नहीं मिल रही, ज़मानत याचिका खारिज कर दी जा रही है और उनके खिलाफ कई ऐसे सबूत हैं जो कोर्ट को मिले हैं। इसी बीच arvindkejriwal का पीएम मोदी पर जो सीधा निशाना है, ये जो दाव उन्होंने खेला है वो कहाँ तक कामयाब हो पाता है या फिर ईडी और सीबीआई का शिकंजा अगली बार arvindkejriwal पर देखा जाएगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। देखते रहे next nine life.